हे गाइस तो अगर अपने सेल में Samsung Galaxy S21 FE 5G smartphone को बाय किया है तो इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को आपके काफ़ी सारे काम के रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाला हूं। तो वीडियो को एंड तक देखना। तो पहले स्टार्ट करते हैं लॉक स्क्रीन से। तो अगर आप होम स्क्रीन पे आने के बाद टैप एंड होल्ड करके रखोगे तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले वॉलपेपर एंड स्टाइल, यहाँ से आप अपने फ़ोन का जो वॉलपेपर है एंड जो लॉक स्क्रीन का स्टाइल है इसे आप चेंज कर सकते हो। वॉलपेपर चेंज करने के लिए वॉलपेपर के अंदर आने के बाद यहाँ पे काफी सारे वॉलपेपर आपको देखने को मिल जाएगा एंड एकदम नीचे आप लोग को गैलेक्सी थीम्स देखने को मिलेगा। इसके ऊपर टैप करते ही आप अपने पसंदीदा जो भी थीम्स है, फॉन्ट्स है, इन सभी चीज़ों को आप अपने फ़ोन के अंदर सेट कर सकते हो। मैंने यहाँ पे हिंदू लिख के सर्च किया एंड यहाँ पे काफी सारे वॉलपेपर आ गया, तो काफी सारे पेड भी है, तो आप लोग को पैसा भी देना होगा अगर आप इन सारे वॉलपेपर को लेना चाहते हो। बट वॉलपेपर कौन पैसे दे के लेना चाहता है, तो इसके लिए आप लोग को यहाँ पे पॉपुलर के ऊपर टैप करना है, देन टॉप फ्री के ऊपर टैप करना है एंड आप यहाँ से कोई भी वॉलपेपर को डाउनलोड कर सकते हो। उसी तरह से आप यहाँ से अपने पसंदीदा कोई भी आइकन पैक को भी डाउनलोड कर सकते हो। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी आप यहाँ से चूज कर सकते हो। अगर आपको थीम चेंज करना है तो थीम का भी आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा एंड जो भी चीज आपने डाउनलोड किया होगा वो आपको डायरेक्टली यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। जैसे कि मैंने इस वॉलपेपर को अभी डाउनलोड किया हुआ है और जो भी वॉलपेपर के ऊपर आप टैप करोगे यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेगा, एक होम स्क्रीन के लिए, दूसरा लॉक स्क्रीन के लिए। तो अगर मैं इसे होम स्क्रीन के ऊपर सेट करना चाहता हूं तो सिंपली मैं इसे होम स्क्रीन के ऊपर टैप रहने दूंगा, लॉक स्क्रीन को हटाने के बाद नेक्स्ट, फिर डन। तो ये मेरा वॉलपेपर होम स्क्रीन में सेट हो गया। बट अगर मैं चाहता हूँ कि लॉक स्क्रीन में भी एक वॉलपेपर अच्छा सा सेट रहे तो लाइक मैं अगर इसे चूज करता हूं एंड लॉक स्क्रीन का टिक मार्क मैंने रहने दिया, फिर नेक्स्ट डन एंड आप देख सकते हो ये मेरा लॉक स्क्रीन का वॉलपेपर एंड जैसे ही मैं इसे ओपन करता हूं ये मेरा होम स्क्रीन का वॉलपेपर। नाउ नेक्स्ट अगर आप अपने फोन की लॉक स्क्रीन के ऊपर आते हो एंड यहाँ पे टैप एंड होल्ड करके रखते हो तो यहाँ पे आपको आपका फोन का जो पिन पैटर्न है इसे देने के बाद आपको यहाँ पे भी एडिट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। लाइक मैंने यहाँ पे क्लॉक को सेट किया हुआ है तो आप यहाँ से काफी सारे क्लॉक का सेटिंग्स आपको मिल जाएगा, आप किस तरह से रखना चाहते हो। अगर नहीं रखना चाहते हो तो आप इस तरह से ये चीज कर सकते हो। क्लॉक का जो फॉन्ट है इसे भी आप इस तरह से चेंज कर सकते हो। फिर डन एंड ये आपका सेट हो जाएगा। और इसी तरह से लेफ्ट साइड में मैंने कॉन्टैक्ट्स को एंड राइट साइड में मैंने कैमरा का जो शॉर्टकट है इसे ऐड किया है। तो अगर आप चाहते हो इसे हटाना या फिर चेंज करना तो यहाँ पे टैप करते ही आपके फोन में जो भी एप्लीकेशन इंस्टॉल होगा वो शो करेगा। सिंपली आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। नाउ नेक्स्ट आते हैं अभी नोटिफिकेशन कंट्रोल सेंटर में एंड अगर आप यहाँ से इस तरह से स्वाइप डाउन करोगे तो आपको ये एक ही बार में ये आपको ब्राइटनेस स्लाइडर नहीं देखने को मिलेगा। तो इसके लिए आप लोगों को इस तरह से यहाँ पे थ्री डॉट्स पे टैप करना है, then quick panel layout and यहाँ पे ब्राइटनेस कंट्रोल को ऑलवेज शो इस पे आप लोगों को सेट कर देना है। फिर डन आप जैसे ही करोगे, आप एक ही बार जैसे ही डाउन करोगे आपको ब्राइटनेस स्लाइडर मिल जाएगा। नाउ नेक्स्ट यहाँ पे ये जो शॉर्टकट्स है इसे भी आप अपने अकॉर्डिंगली चेंज कर सकते हो। तो इसके लिए आप लोगों को यहाँ पे थ्री डॉट्स पे टैप करके एडिट बटन्स एंड यहाँ पे और भी कुछ बटन्स है इसे नीचे भी ला सकते हो, या फिर अगर आपको इनमें से किसी को हाइड करना है, हटाना है तो ये भी आप कर सकते हो। तो इसके लिए बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, आप लोगों को टैप एंड होल्ड करके बस जहाँ पे लेके रखोगे वो वहीं पे आ जाएगा। सेम उसी तरह से अगर आप किसी को हटाना चाहते हो तो उसे भी टैप एंड होल्ड करके ऊपर की तरफ लेके छोड़ दो, ये आपका हो जाएगा। फिर डन, बस हो गया। नाउ नेक्स्ट सेटिंग की तरफ चलते हैं। तो अगर आप इस तरह से लेफ्ट से राइट की तरफ स्वाइप करोगे तो आपको इस तरह से यहाँ पे गूगल का डिस्कवर देखने को मिलेगा एंड ये बैकग्राउंड में चल रहा होता है एंड ये इंटरनेट का भी इस्तेमाल करता है एंड आपका जो बैटरी है ये भी ड्रेन होता है। तो इसे ऑफ करने के लिए सिंपली आप लोग को टैप एंड होल्ड करना है, कहीं पर भी आप कर सकते हो। इसके बाद सेटिंग्स एंड गूगल डिस्कवर को आप लोग को ऑफ कर देना है। यहाँ से अब ये चला गया। नाउ नेक्स्ट एंड ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है जो कि बाकी सारे स्मार्टफोन्स में आपको कम ही देखने को मिलेगा, कॉल रिकॉर्डिंग। तो आप लोगों को सिंपली ये जो डायलर है इसे ओपन करना है, थ्री डॉट्स पे टैप करके सेटिंग्स के अंदर जाना है, रिकॉर्ड कॉल्स के ऊपर टैप करना है एंड यहाँ पे ऑटो रिकॉर्ड कॉल्स को जैसे ही आप एनेबल कर दोगे आपका कॉल ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो जाएगा बिना सामने वाले पर्सन को पता चले। नाउ चलते हैं नेक्स्ट सेटिंग की तरफ। तो इसके लिए आपको अपने फोन का जो सेटिंग्स मेन्यू है इसे ओपन करना है। देन थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करने के बाद बैटरी एंड डिवाइस केयर के अंदर आना है। यहाँ पे थ्री डॉट्स पे टैप करके अबाउट डिवाइस केयर के अंदर आना है एंड यहाँ पे आप लोगों को सबसे पहले अपडेट सिक्योरिटी इंजन के ऊपर टैप कर लेना है। जैसे ही आपको सिक्योरिटी इंजन अपडेटेड ये पॉपअप आ जाएगा, फिर यहाँ से आपको बैक करना है एंड डिवाइस प्रोटेक्शन के ऊपर टैप करना है। यहाँ से आप अपने फोन को स्कैन कर सकते हो अगर आपके फोन में कोई भी मालवेयर या फिर ऐसा कोई ऐप आ चुका है या फिर अगर आपने कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन से साइट से डाउनलोड किया है जो कि बैकएंड में आपका डेटा चोरी कर रहा है या फिर वो एक मालवेयर है, तो ये पूरा स्कैन करके आपको बता देगा कि क्या आपकी फोन के अंदर कोई प्रोटेक्शन फेलियर तो नहीं है। एंड यहाँ पे नो थ्रेट्स डिटेक्टेड आ गया। नाउ यहाँ से बैक करने के बाद एक बहुत ही अच्छा फीचर सैमसंग ने प्रोवाइड किया है जिसका नाम है मेंटेनेंस मोड। अगर आपके फोन में कोई भी डेटा है, अगर कभी अगर आपके फोन में कोई भी ऐसा प्रॉब्लम आ जाता है जिसकी रिगार्डिंग आपको सर्विस सेंटर विजिट करना होता है, तो उस केस में आपके फ़ोन के अंदर जो भी डेटा है उसे बैकअप रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपके फ़ोन के अंदर ही आपका डेटा सेफ रहेगा एंड सर्विस सेंटर वाले आपकी डेटा को वो लोग एक्सेस नहीं कर पाएंगे। तो सिंपली इसके लिए आप लोग को टर्न ऑन कर देना है एंड आपके फ़ोन के अंदर ही आपका डेटा सेफली सिक्योर हो जाएगा जो कि आपके पासवर्ड के बिना ओपन नहीं होगा। नाउ नेक्स्ट यहाँ पे स्टोरेज के अंदर एक और सेटिंग है एंड ये बहुत ही ज़्यादा काम का है। अगर आप स्टोरेज के अंदर आओगे तो सैमसंग के अंदर हमें रिसाइकल बिन देखने को मिलता है। तो जो भी फोटो वीडियो या फिर जो भी चीज़ आपने डिलीट किया हुआ रहेगा वो आपकी रिसाइकल बिन में चला जाता है। जैसे कि मेरे फ़ोन के अंदर 12.82 यानी कि लगभग तेरह जीबी रिसाइकल बिन के अंदर डेटा पड़ा हुआ है। तो इन सभी चीज़ों को देखने के लिए सिंपली उसके ऊपर आप लोगों को टैप करना है। यहाँ पे ये सभी चीज़ें मैंने डिलीट किया है तो इसे यहाँ से भी रिमूव करने के लिए यहाँ पे टैप करके एम्प्टी डिलीट। तो हालांकि वो ऐप के अंदर भी देखने को मिल जाएगा, बट यहाँ पे ये साइज वाइज आपको दिखा देगा कि किस जगह पे कितना आपने डिलीट किया है। एंड अगर कोई अनयूज्ड एप्लीकेशन है जो कि आप उतना ज़्यादा यूज़ नहीं करते हो तो ये चीज़ें भी आपको दिखा देगा। तो जो भी एप्लीकेशन आप ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करते हो सिंपली इसे टैप करके आप अनइंस्टॉल कर सकते हो। और एकदम नीचे आपको यहाँ पे लार्ज फाइल्स देखने को मिल जाएगा, जो भी आपके फोन के अंदर बड़े बड़े फाइल्स है। नाउ यहाँ पे अगर आप बैटरी के ऊपर टैप करोगे तो यहाँ पे और भी काफी सारे फीचर्स है। सबसे पहले तो मोर बैटरी सेटिंग के अंदर आपको ये जो प्रोसेसिंग स्पीड है ये बाय डिफॉल्ट आपका ऑप्टिमाइज है एंड इसे ऑप्टिमाइज ही रहने दो। अगर ऑप्टिमाइज नहीं है तो ऑप्टिमाइज के ऊपर टैप कर दो। फिर यहाँ से बैक करने के बाद आपको ये दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, fast charging and fast wireless charging. हालांकि ये दोनों ऑप्शन आपके फ़ोन में बाय डिफॉल्ट ऑफ होगा, बट अगर आपको अपने फ़ोन को कभी फास्ट थोड़ा सा चार्ज करना है तो इस वाले ऑप्शन को आप एनेबल कर सकते हो। अगर आप वायर्ड के थ्रू करना चाहते हो तो फास्ट चार्जिंग एंड अगर आप वायरलेसली फास्ट चार्ज करना चाहते हो तो फास्ट वायरलेस चार्जिंग, इस वाले ऑप्शन को आपको एनेबल कर देना है। बट लॉन्ग रन के लिए कहीं ना कहीं ये आपकी बैटरी हेल्थ के ऊपर इफेक्ट पड़ेगा, तो इसीलिए इसे ऑफ ही रहने दो। एंड इसी के साथ प्रोटेक्ट बैटरी इस वाले सेटिंग को आपको ऑन कर देना है। इससे आपका फ़ोन 85% से ज़्यादा चार्ज नहीं होगा, जिससे आपका बैटरी का जो हेल्थ है ये अच्छे होगा, मेंटेन रहेगा। आप लोगों ने देखा होगा हम जैसे नए नए फ़ोन बाय करते हैं उस टाइम पे बैटरी बैकअप अच्छा होता है, बट डेढ़ दो साल वो कम हो जाता है, तो ये इसी वजह से। नाउ अब थोड़ा सा अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो जब भी आपके फ़ोन में कोई भी नया अपडेट आएगा, इसके लिए आपको फ़ोन की सेटिंग्स के अंदर आपको एकदम नीचे यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट देखने को मिलेगा, डाउनलोड एंड इंस्टॉल। एंड यहाँ पे अगर कोई भी नया अपडेट आया होगा तो ये आपको दिखा देगा, तो यहाँ से आप अपने फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है इसे आप अपडेट कर सकते हो। बट काफ़ी सारे एप्लीकेशंस है जिसके अंदर अपडेट आता है बट वो कहीं पर भी आपको शो नहीं करेगा। तो इन सारे एप्लीकेशंस के अंदर अपडेट आया है तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो मेरा फ़ोन का फाइल मैनेजर है इसका अपडेट यहाँ पे नहीं शो कर रहा है। तो इसके लिए आप लोगों को कई बार जाना होता है गैलेक्सी स्टोर में, फिर मेन्यू के ऊपर टैप करने के बाद अपडेट्स एंड यहाँ पे वो अपडेट आपको शो कर देगा। बट जैसे कि मैंने आप लोगों से कहा कि माई फाइल्स या फिर जो फाइल मैनेजर है इसका अपडेट यहाँ पर भी नहीं है, तो इन सारे एप्लीकेशंस का भी अपडेट आता है। तो इसे अपडेट करने के लिए आपको उस पर्टिकुलर एप्लीकेशन के अंदर जाना है, फिर थ्री डॉट्स पे टैप करने के बाद सेटिंग्स और एकदम नीचे आपको अबाउट माई फाइल्स देखने को मिल जाएगा। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो and new version is available. जैसे मैं इसे अपडेट के ऊपर टैप करता हूँ देन ये फिर से गैलेक्सी स्टोर के अंदर ही रिडायरेक्ट हो जाता है। कई बार ये चीज़ नहीं होता है एंड यहाँ से आप इस तरह से जो सैमसंग का एप्लीकेशन है इसे आप अपडेट कर सकते हो। और गाइज अगर आप अपने फ़ोन के लिए बेस्ट एक्सेसरीज ढूंढ रहे हो तो इसके रिगार्डिंग मैं काफ़ी समय पहले ही वीडियो बनाकर रखा हूँ एंड उन सभी का जो प्राइस है अभी की सेल में काफ़ी ज़्यादा कम हो गया है। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बेस्ट बाय लिंक है, आप जाके वीडियो को चेकआउट कर सकते हो। अदरवाइज अगर आप लोग को डायरेक्टली उन सारे प्रोडक्ट्स को बाय करना है तो उसका भी लिंक आप लोग को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नाउ फोन के अंदर एक और अपडेट आता है, इसके लिए आपको अपने फोन की सेटिंग्स में जाना होता है, फिर अबाउट फोन एकदम नीचे देखने को मिलेगा, फिर थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करने के बाद software information and Google Play system update, इसके ऊपर जैसे ही आप टैप करोगे ये चेक फॉर अपडेट होगा। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो फ़ोन के लिए एक नया अपडेट आया हुआ है। तो सिंपली इसके ऊपर आप लोगों को डाउनलोड एंड इंस्टॉल के ऊपर टैप करना है। ये आपका इंस्टॉल जैसे ही हो जाएगा रिस्टार्ट नाउ एंड जैसे ही आप रिस्टार्ट नाउ के ऊपर टैप करोगे आपका फ़ोन रिस्टार्ट होगा एंड ये अपडेट सक्सेसफुली आपके फ़ोन में इंस्टॉल हो जाएगा। नाउ नेक्स्ट कैमरा के बारे में बात करते हैं एंड कैमरा के अंदर भी काफ़ी सारे आपको सेटिंग्स देखने को मिल जाएगा। इसके लिए आप लोग को सेटिंग्स में जाना है कि वाटर मार्क का अगर आप अपने फोटोज़ के अंदर वाटर मार्क लगाना चाहते हो तो इसे आप इस तरह से ऑन या फिर ऑफ कर सकते हो। मॉडल नेम या फिर अगर आप कोई भी और चीज़ लिखना चाहते हो तो यहाँ से आप ये चीज़ कर सकते हो। सिर्फ अगर आप ये रखना चाहते हो तो इसे भी रख सकते हो, अदरवाइज अगर आप डेट एंड टाइम ये आपका बाय डिफॉल्ट एनेबल होगा तो इसे भी कर सकते हो। यहाँ से आप इसका फॉन्ट चेंज कर सकते हो, अलाइनमेंट कर सकते हो कि किस जगह पे फोटो के अंदर आपका वाटर मार्क होगा। एंड अगर आप इस तरह से स्वाइप करते हो तो यहाँ पे आपको ये सारा ऑप्शंस मिल जाएगा, जैसे कि प्रो वीडियो, प्रो फोटो, ये रहा प्रो वीडियो। तो प्रो वीडियो के अंदर अगर आप फुल एचडी के ऊपर सेट करते हो तो यहाँ पे आपको अप टू 120 एफपीएस तक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे ये रहा 120 FPS, yes Samsung Galaxy S21 FE में full H D up to 120 FPS में आप वीडियोस ले सकते हो, जिसे आप बाद में और ज्यादा स्लो कर सकते हो। और एक चीज मैंने देखा है जो कि काफी सारे लोग बोलते हैं बट काफी सारे लोगों को इसके बारे में मालूम ही होगा। यहाँ पे आप देख सकते हो कि जैसे मैंने 120 एफपीएस पे स्विच किया, फोन यहाँ पे फ्लिकर हो रहा है। एंड लोग ये कंप्लेंट करते हैं कि जब भी हम स्लो मोशन में वीडियोज करते हैं तो यहाँ पे फोन काफी ज्यादा फ्लिकरिंग करते हैं। तो ये इसलिए आप ज़्यादा एफपीएस पे जैसे ही शूट करोगे फ़ोन को उतना ज़्यादा लाइट चाहिए। तो अगर आप घर के अंदर ज़्यादा एफपीएस पे शूट करोगे तो मेक श्योर कि आपके घर के अंदर प्रॉपर लाइट है, तभी आप 120 एफपीएस या फिर 60 एफपीएस पे शूट करना, अदरवाइज 30 में कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड अगर आप सिनेमेटिक वीडियोस लेना चाहते हो तो यहाँ से आप 24 एफपीएस में भी ले सकते हो। एंड मोर पे आने के बाद यहाँ पे एक प्लस का आइकन है, अगर आप इसे टैप करते हो तो कोई भी शॉर्टकट को आप नीचे इस तरह से ला सकते हो, जैसे कि स्लो मोशन को मैंने ला दिया, फिर सेव यहाँ पे स्लो मोशन आ गया। बट अगर आप इसे रिमूव करना चाहते हो तो यहाँ पे टैप एंड जिसे भी आप रिमूव करना चाहते हो सिंपली ऊपर की तरफ लेके सेव एंड ये स्लो मोशन वापस चला गया। एंड फोटो में आने के बाद या फिर वीडियो में आने के बाद अगर आप इस वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करते हो तो यहाँ से आप अपने फोटो के अंदर डिफॉल्ट कोई भी फिल्टर ला सकते हो। एंड अगर आप फेस के ऊपर टैप करोगे तो फेस का जो स्मूथनेस है वो थोड़ा सा इंक्रीज हो जाएगा बट डिटेल्स कम हो जाएगा। ये फोटो के अंदर भी है एंड वीडियो के अंदर भी है। सो गाइज और भी काफी सारी सेटिंग्स है, तो अगर मैं एक एक करके सबको आपको बताना लगूंगा तो वीडियो काफी ज्यादा यहाँ पे लंबा हो जाएगा। तो मैंने सब कुछ चीजों के बारे में वीडियो ऑलरेडी बना के रखा हूँ, तो सभी का लिंक आप लोग को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर आप प्लेलिस्ट का लिंक मैं आप लोग को दे दूंगा। Samsung Galaxy S21 FE का वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां से आप चेक कर लेना। ऐसे काफी सारी सेटिंग्स है, इनफैक्ट एप्लीकेशन भी है। लाइक अगर मैं गैलेक्सी एनहांस एक्स की बात करूं, जहां पे काफी सारे एआई टूल का आप मदद ले सकते हो। कोई भी फोटो को एडिट करना हो, किसी चीज को रिमूव करना हो, ब्लरी फोटो को फिक्स करना हो, ये सभी चीजें आप इस एप्लीकेशन की मदद से कर पाओगे और ये ऑफिशियल सैमसंग का ही है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। इसी बात पे वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना। अगर आपके मन में और कोई भी डाउट्स है तो नीचे मुझे आप कमेंट करके पूछ सकते हो। एंड ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए indiandigitaltouch को भी सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.